जैमाता की वक्तों, आज हम ऐसे विश्य पर चर्चा करेंगे, जो विश्य सबकी निजर में भी है और समाने भी है, क्या हम मनिश्य की मृत्यू के बारे में जान सकते हैं। हाँ, जान सकते हैं। इस विश्य को आगे बढ़ाने से पहले, मैं आप से एक बात तो हुआ कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और गंटी के बटन को दमाएं, लाइक करें, शेयर करें, ताकि यह जानकारी सबको मिल सकी। तो अब यह जानिए, कि मृत्यू के बारे में कैसे जान सकते हैं। कुछ कारण ऐसे हैं, जो शरीर में प्राकरजिक तौर पे उत्पन हो जाते हैं। और वो सबस्ट करते हैं कि यह जो व्यक्ति है, अब यह दुनिया चोड़के चला जाएगा अर्थाब मर जाएगा। तो पहला कारण है, जीब में कांटे का होना। जीब में कांटे उत्पन हो जाते हैं प्राकृतिक तौर पे और खाना पीना बंद हो जाता है। ऐसे समय में अगर आप उनकी जीब को छूके देखेंगें, तो काटे आपको महसूस होंगे। दोर, आये दूसरे विशह पे, और वो विशह है कि मनशे जो बिमार है काभी समय से चल रहा है। उस व्यक्ति की आँखे ठहरनी शुरू हो जाएं। और आँख से पानी आना लगाता जारी रहे। तो यह समझ लिजे कि उस व्यक्ति की जीवन लिला जादा से जादा हाफते या दर्स दिन में समात हो जाएगी। और तीसरा विशे है कि नाक जो व्यक्ति बिमार है और काभी समय से बिमार चल रहा है। उसकी यांके ठहरने लगी है। याज रहे कि वह आदी मर जाएगा। और कुछ और समय पहले अगर उसकी नाक टेड़ी हो जाए तो ऐसा व्यक्ति भी जाज जिन तक जिन्दा नहीं रहेगा। इन जानकारी को देखने के बाद आप इस निष्टे पे पहुंच जाएंगे। कि जिस व्यक्ति को हम देख रहे हैं कि इसकी जीव में काटे हो गए हैं। नाक टेड़ी हो गई है। कान सूख चुके हैं और लटक गए हैं। वो व्यक्ति निष्टे ही इस दुन्या को जाटके चला जाएगा। इनी शब्दों के साथ मैं एक पार आपसे फिर कहूँगा कि आप हमारे चैनल को सिस्क्राइब करें। गंटी वाले बटन को दबाएं लाइक और शेयर करें। ताकि जानकारी सब को मिल सके। इनी शब्दों के साथ मैं आपसे विज़ा चाहूँगा। जाएमा ताकि